हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से Atul study centre में स्वागत है। आज की इस वीडियो में class twelfth very very most important बहुविकल्पी प्रश्न लेकर आ गया हूँ, ठीक है। और मैं बता दूँ, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की हर एक सब्जेक्ट की तैयारी कराई जा रही है। यदि आप चैनल पर फर्स्ट विजिट किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। क्लियर। अब मैं आज के इस वीडियो में पहला लेसन और दूसरे लेसन का आप सबको खूब अच्छे से क्लियर है, लघु उत्तरी, दीर्घ उत्तरी और इस तरह के विस्तृत उत्तरी प्रश्न सभी चीज़ें क्लियर है, लेकिन बहुविकल्पी नहीं क्लियर था, ठीक है, क्योंकि मैं वीडियो नहीं बनाया था बहुविकल्पी का। तो मैंने सोचा कि बहुविकल्पी आज बता दूं, और पहला और दूसरे लेसन का बहुविकल्पी है, तो मैं उम्मीद करता हूं आप सब कॉपी कलम लेकर बैठे होंगे। और यार इम्पॉसिबल कुछ भी नहीं है, अभी भी टाइम है, जुट जाइए, सुधर जाइए, संभल जाइए। मैं ये क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अभी भी समय है, फोड़ सकते हो, ला सकते हो, ठीक है भाई। चलो देखिए, बहुविकल्पी प्रश्न है, कक्षा बारह, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। पहला क्वेश्चन है, और देख लीजिए एक बार, बहुविकल्पी मतलब चार विकल्प, चार विकल्प में एक विकल्प सही रहेगा, तो मैं चारों विकल्प को नहीं लिखा हूँ, सिर्फ विकल्प को बताऊंगा, एक जो सही रहेगा, और आप सबसे उम्मीद करता हूँ कि आप सब भी लिखेंगे, ठीक है। आप पहला क्वेश्चन है, फ्रेंकल दोष के कारण, कौन से दोष? फ्रेंकल दोष। अब इसमें पहली बात तो हो जाता है फ्रेंकल दोष क्या होता है, ये सब बता रखा हूँ, टाइम ना वेस्ट करूँगा। तो फ्रेंकल दोष के कारण आयनिक क्रिस्टल का घनत्व होता है, आयनिक क्रिस्टल का जो घनत्व होता है वह क्या होता है? अपरिवर्तित होता है। क्या होता है? अपरिवर्तित होता है। जो फ्रेंकल दोष है उसका आयनिक क्रिस्टल का जो घनत्व है वह अपरिवर्तित होता है। दूसरा क्वेश्चन है सोडियम क्लोराइड। सोडियम क्लोराइड क्या होता है? NaCl होता है, ठीक है भाई। तो NaCl, sodium chloride crystal में Na प्लस, क्या है? Na प्लस आयन की समन्वय संख्या है, क्योंकि जो सोडियम क्लोराइड होता है NaCl, ठीक है, यही होता है ना। अगर इसको हम तोड़ेंगे तो Na क्या देता है? प्लस देता है और Cl माइनस देता है। तो इसका पूछा है Na प्लस आयन की समन्वय संख्या कितना होता है, तो इसकी जो समन्वय संख्या है N C N A का, उसका क्या होता है? छः होता है। कितना होता है? छः होता है। चलिए तीसरा क्वेश्चन है पी टाइप। कौन से टाइप? पी टाइप। अर्धचालक बनाने के लिए जर्मेनियम, देखिए शुद्ध जर्मेनियम कह सकते हो, वही चीज़ हुआ ना। तो पी टाइप अर्धचालक बनाने के लिए शुद्ध जर्मेनियम में मिलाया जाता है, यानी कि क्या मिलाया जाता है? अगर मैं पी टाइप, कौन से टाइप? पी टाइप अर्धचालक बनाने के लिए शुद्ध जर्मेनियम में मिलाया जाता है, तो भैया एल्यूमिनियम मिलाया जाता है। अ, क्या मिलाया जाता है? एल्यूमिनियम मिलाया जाता है।
इसको याद कर लेना। पी टाइप अर्धचालक बनाने के लिए शुद्ध जर्मेनियम में एल्यूमिनियम मिलाया जाता है। अगला क्वेश्चन है NaCl, वही चीज़ बताया मैंने, में किस प्रकार का बिंदु दोष पाया जाता है? NaCl में किस प्रकार का दोष पाया जाता है? कितने दोष होते हैं? एक साटकी दोष है, एक फ्रेंकल दोष है, एक जालक दोष है और एक अशुद्धि दोष है, ऐसे मतलब कई दोष हैं। तो NaCl sodium chloride में किस प्रकार का बिंदु दोष पाया जाता है? समझ में आया कौन सा दोष पाया जाता है? साटकी दोष पाया जाता है। अगर साटकी दोष आपको आता होगा तो आप सब जान जाएंगे। साटकी दोष में NaCl बिंदु का दोष पाया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, सहसंयोजक क्रिस्टल है। अगला क्वेश्चन क्या है? सहसंयोजक क्रिस्टल है। ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। ठीक है, तो ये क्या होता है सहसंयोजक क्रिस्टल? ये हीरा, हीरा क्या है? ये सहसंयोजक क्रिस्टल है। कांच सहसंयोजक क्रिस्टल नहीं है, नमक भी नहीं है, इस प्रकार से मोमो में सब नहीं है। क्या है? हीरा सहसंयोजक क्रिस्टल होता है। अगला क्वेश्चन है NaCl crystal संरचना में, ध्यान समझिए, संरचना में Na plus क्या है? NaCl crystal संरचना में इकाई कोशिका में Na plus आयनों की कुल संख्या होती है। Na plus में जो जो आयन की संख्या होती है वह क्या होती है? चार होती है। कोशिका की बात कर रहा है। अगर मैंने Na plus जो NaCl का लिया था तो NaCl यानी कि सोडियम क्लोराइड क्रिस्टल में मैंने पूछा था Na plus ion की समन्वय संख्या, तो इसमें आयनों की कुल संख्या किसकी? कोशिका में Na plus की जो कुल संख्या होती है वह कितनी होती है? वह चार होता है। समझ में? अगला है ग्रेफाइट है। ग्रेफाइट मतलब क्या है? तो ग्रेफाइट होता है सहसंयोजी ठोस होता है। ग्रेफाइट सहसंयोजी ठोस होता है। लिख लो इसको, ग्रेफाइट क्या होता है? सहसंयोजी ठोस होता है। और कभी-कभी आ जाता है कि चलो अगला क्वेश्चन अगले पेज में मिल जाता है ना, वहीं पे भी लिख दिया हूँ। तो ग्रेफाइट क्या है? सन, सन, सहसंयोजी ठोस। चलो अगले पेज में मिलते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, प्लास्टिक क्या है? प्लास्टिक क्या है? ये प्लास्टिक यानी कि क्रिस्टली ठोस है या अक्रिस्टलीय ठोस है या आणविक ठोस है, धात्विक ठोस है कि आयनिक ठोस है? तो आप बताएंगे प्लास्टिक जो होता है वह अक्रिस्टलीय ठोस होता है। क्या होता है? अक्रिस्टलीय ठोस होता है। ठीक है, प्लास्टिक क्या है? अक्रिस्टलीय ठोस होता है। इसको याद कर लेना, प्लास्टिक अक्रिस्टलीय ठोस होता है। अगला क्वेश्चन है सबसे कम परासरण। अब यहाँ से आपका लेसन नंबर टू आ गया। ठीक है भैया, तो सबसे कम परासरण दाब किसका होता है? लेसन नंबर टू है। ठीक है, तो क्या है? सबसे कम परासरण दाब किसका होता है? सबसे जो कम होता है परासरण दाब वह होता है स्वर्ण विलयन का। स्वर्ण विलयन का जो प्रास विलयन जो परासरण दाब होता है वह कम होता है। अगला है निम्नलिखित में से, यानी कि चार विकल्प रहेगा उसमें से कौन सा अणुसंख्य गुणधर्म है, ठीक है। तो परासरण दाब आपका क्या होता है? परासरण दाब अणुसंख्य गुणधर्म होता है। परासरण दाब क्या होता है? अणुसंख्य गुणधर्म होता है। नोट डाउन करो जल्दी से कि परासरण दाब अणुसंख्य गुणधर्म होता है। अगला है किसी विलयन का परासरण दाब किस संबंध द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। तो इसमें भी चार विकल्प रहेंगे। तो क्या है, किसी विलयन का परासरण दाब किस संबंध द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? तो एक फॉर्मूला होता है P upon C is equal to R T, याद कर लेना फॉर्मूला, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन है राउल्ट का नियम संबंधित है, यानी कि जो राउल्ट का नियम होता है वह किससे संबंधित है, समझ में आया ना। तो वह किससे संबंधित है? वाष्प दाब से। I hope कि आप सबको समझ में आया होगा। यदि समझ में आया तो प्लीज़ यार लाइक करिए, शेयर करिए। बस आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको अगला पार्ट चाहिए तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और इसे शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।